Practical number eight is perform the data clustering using clustering algorithm. ये है हम लोगों का Business Intelligence का practical number 8, जिसको हम लोगों को करना है आर टूल में और clustering algorithm use करना है और हम लोगों को डेटा clustering परफॉर्म करना है। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आर टूल ओपन कर दे रही हूँ। ये देखो R x sixty four four point zero point four ये ओपन कर दिया मैंने। तो यहाँ पे ये ओपन कर दिया है मैंने। इसका थोड़ा मैं साइज़ जो है, फॉन्ट साइज़ जो है वो चेंज कर दे रही हूँ। यहाँ से हम लोग उसका साइज़ चेंज कर सकते हैं। ये देखो, ये हो गया हम लोगों का साइज़ चेंज। आर टूल में बहुत सारे डेटा जो है वो पहले से स्टोर रहते हैं, तो हम लोग वही डेटा का यूज़ करेंगे और उसी पे हम लोग क्या करेंगे, kmeans algorithm अप्लाई करेंगे। तो एक डेटा का नाम है आयरिस। अब इस पे आप आयरिस यहाँ पे टाइप करोगे और एंटर प्रेस करोगे तो ये देखो ये पूरा डेटा आपको दिखा रहा है, दिख रहा है। तो ये सिस्टम में पहले ही से डेटा स्टोर है। ये कॉलम का नेम दिखा रहा है आपको और ये पूरी डिटेल्स है। ये देखो sepal dot length, sepal dot width, petal dot length, petal dot width, spacious, ये सारे क्या है, कॉलम्स के नेम है। तो ये जो आयरिस डेटा है ये क्या है, आर टूल में पहले से स्टोर है। इसी को हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे और kmeans algorithm क्या करेंगे, इस पे अप्लाई करेंगे। तो मेरे पास आयरिस डेटा तो पहले ही से है, वो सिस्टम का डेटा है। यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी, न्यू आयरिस। आप एक कोई भी नेम दे दो, क्योंकि हम लोग क्या करेंगे, ओरिजिनल डेटा पे काम नहीं करेंगे, तो इसलिए हम लोग कोई भी नेम दे सकते हैं। यहाँ पे न्यू आयरिस नेम दे दिया, आप चाहो तो कोई भी नेम दे सकते हो। और उसके बाद किसका नाम देना है आपको ना, तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि आयरिस को आपको नेम क्या देना है, न्यू आयरिस। ओके, फिर एंटर प्रेस करो, ये हो गया। उसके बाद जैसे कि आपको मैंने दिखाया था कि उसमें बहुत सारे कॉलम्स है, तो जो कॉलम्स आपको नहीं चाहिए आप क्या कर दो, उसमें चेंजेस कर दो, वो कॉलम को डिलीट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक लाइन लिख रही हूँ, न्यू आयरिस डॉलर स्पेशियस, मुझे ये कॉलम चाहिए नहीं, तो मैं क्या कर दूंगी, ये कॉलम को निकाल देती हूँ। एस कैपिटल में, तो एस कैपिटल में ही आप रखो। उसके बाद क्या लिखना है आपको, नल। ये देखो न्यू आयरिस डॉलर स्पेशियस नल, इसका मीनिंग क्या हुआ कि अभी न्यू आयरीज में स्पेशियस कॉलम नहीं होगा। एंटर प्रेस करो, ये हो गया। ओके, उसके बाद भी यहाँ पे मैंने क्या लाइन लिखी है, bracket K C K means new iris comma three. इसका मीनिंग क्या हुआ, K means clustering with three cluster of size sixty two, thirty, thirty eight and fifty. अब मैं देखो एंटर प्रेस करूंगी, आउटपुट देखो आप लोग, ये देखो ये आ गया। यहाँ पे हम लोगों ने क्लस्टर कर दिया है, यहाँ पे देखो 38 साइज का, 62 का और 50 का, ये देखो अलग अलग आपको ये डिस्प्ले होगा। तो ये पूरा क्या है हम लोगों का आउटपुट है। क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे species label with the clustering result. उसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, लिख दिया मैंने टेबल आयरीज। आयरीज क्या है, जो हम लोगों का ओरिजिनल टेबल है, स्पेशियस उसका कॉलम, केसी, केसी जो अभी हम लोगों ने यहाँ पे यूज किया, एंड देन क्लस्टर, उसका क्लस्टर। ये किसके लिए किया है हम लोगों ने, कंपेयर करने के लिए species label with the clustering result. अभी एंटर करेंगे हम लोग, आउटपुट देखो, ये देखो अब ये क्या कर रहा है, कंपेयर करके आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग करेंगे प्लॉट करेंगे क्लस्टर एंड, तो हम लोगों ने क्लस्टर प्लॉट करने के लिए लिख दिया है plot new iris C sepal dot length sepal dot width, ये क्या है कॉलम्स का नाम है। और अब हम इस करूंगी आउटपुट देखो, ये देखो ये प्लॉट हो गया according to sepal dot length sepal dot width. अगर आपको पेटल के थ्रू चाहिए, पेटल डॉट लेंथ लिखो, लोग चेंजेस कर सकते हो, petal dot length petal dot width. ये हम लोगों ने प्लॉट किया है क्लस्टर।